आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ atm pin से रिलेटेड वीडियो। जैसे कि अगर आप अपने एटीएम का पिन भूल जाते हैं तो दोबारा एटीएम का पिन या पासवर्ड कैसे बनाएं। जैसे कि अगर आप बैंक से नया एटीएम लेते हैं तो आप उसका पिन या पासवर्ड कैसे बनाएं। अगर आपके मोबाइल पे ओटीपी नहीं आ रही है तो आप ओटीपी किन तरीकों से मंगाएं। अपने एटीएम को फ्रॉड से बचाना चाहते हैं, कोई आपके एटीएम से धोखाधड़ी न कर सके, तो उसके लिए आपको क्या-क्या सावधानी बरतनी होगी, उन सब की जानकारी आपको इस वीडियो में दी गई है। सबसे पहले मैं आपको atm pin बनाने के तरीकों के बारे में बताऊँगा, जिसमें से पहला तरीका है डायरेक्ट ऑनलाइन माध्यम से, जिसमें आप किसी भी अपने ब्राउज़र में जाके pnb net banking search करेंगे, pnb नेट बैंकिंग सर्च करेंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पे आपको गूगल क्रोम लिया हुआ है, वहाँ पे गूगल क्रोम में जाएंगे। सबसे पहले pnb net banking search box में लिखेंगे। सर्च बॉक्स में लिखने के बाद pnb नेट बैंकिंग पर क्लिक करेंगे तो आपको पंजाब नेशनल बैंक की एक साइट खुल के आएगी। इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद राइट साइड में लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो आपको जनरेट या डेबिट कार्ड पिन दिखाई देगा, उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद वहाँ से आप स्क्रॉल करके राइट साइड में आएंगे, जहाँ पे आपको जनरेट डेबिट कार्ड पिन, ये जूम करके मैं दिखा रहा हूँ आपको, इस पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद आपसे अकाउंट नंबर मांगेगा इसमें डालने के लिए, तो आप अपने पंजाब नेशनल बैंक का 16 अंक का जो अकाउंट नंबर है इसमें आप डाल देंगे। डालने के बाद आप इसमें कंटिन्यू पे बटन पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू बटन पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल पे ओटीपी जाएगा, ओटीपी आप यहाँ पे डाल देंगे। ओटीपी डालने के बाद आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू बटन पे क्लिक करने के बाद आपको नेक्स्ट पेज पे लेके जाएगा, जहाँ पे आपको एटीएम कार्ड नंबर डालना है। एटीएम कार्ड नंबर 16 डिजिट का होता है, जो सामने ही लिखा होता है, 60 ऐसे करके स्टार्ट होता है, 16 अंक का होता है। इसको आप इसमें लिखेंगे। लिखने के बाद आपके मोबाइल पे अगर नया एटीएम लिए हैं तो 72 घंटा नहीं हुआ है तो आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आया होगा, उस ओटीपी को नीचे डालना होता है उसके नीचे वाले कॉलम में। अगर आपके मोबाइल पे ओटीपी नहीं आया है तो मैं आपको ओटीपी मंगाने का तरीका बताता हूँ कि कैसे आप ओटीपी मंगा सकते हैं और यहाँ पे डाल सकते हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल के मैसेज बॉक्स में जाना है और वहाँ पे कैपिटल लेटर में DCPIN लिखना है और स्पेस देना है। स्पेस देने के बाद आपको ए एटीएम नंबर लिखना है। एटीएम नंबर लिखने के बाद आप इसको बानवे छः सौ चालीस, बानवे छः सौ चालीस ये नंबर है, या five six zero से सेवन जीरो फोर जीरो पे सेंड कर देंगे। सेंड करने के बाद आपके मोबाइल पे ओटीपी आएगा जो 6 डिजिट का होगा। देखिए यहाँ पे आ गया। इस ओटीपी को वहाँ पे ले जाके डाल देंगे। डालने के बाद आप नीचे जो कैप्चा लिखा हुआ है उस कैप्चा को कैप्चा वाले कॉलम में जैसा दिख रहा है वैसा ही देख देख के लिख देंगे और सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे। सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद आपसे न्यू पिन मांगेगा। न्यू पिन आप कोई भी 4 डिजिट का चूज कर लीजिए और उसमें डाल दीजिए। फिर कंफर्म करने के लिए नीचे उसी को डाल दीजिए और सबमिट बटन पे क्लिक कर दीजिए और आपका देखिए atm pin बन चुका है।
ये रहा पहला तरीका। दूसरा तरीका मैं आपको बताता हूँ। आपको इसके लिए एटीएम मशीन में जाना पड़ेगा। वहाँ पे आप एटीएम मशीन में आप अपना एटीएम लगाएंगे। लगाने के बाद आपको pnb का welcome page खुल के आएगा, जैसा कि सामने दिख रहा है। Welcome page पे आगे क्लिक करेंगे तो आपको क्रिएट या चेंज पिन, जी पिन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद ओटीपी जनरेशन पे हरे रंग का टिक लगा हुआ है, उस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपको नेक्स्ट पेज पर लेके जाएगा, जहां पे ओटीपी डालना है। अगर आपके मोबाइल पे पहले से ओटीपी आया है तो उसको डाल दीजिए, नहीं तो ओटीपी मंगाने का तरीका लिखा हुआ है, जैसा कि मैंने पहले वीडियो में ही आपको बता चुका हूँ। ओटीपी डालेंगे। ओटीपी के लिए वही सिंपल सा तरीका है जो पहले था। आप कैपिटल लेटर में डीसी पिन लिखेंगे, स्पेस डालेंगे, उसके बाद कार्ड नंबर लिखेंगे, उसके बाद आपके पास दो नंबर दिया हुआ है, उन दोनों नंबर में से किसी पर सेंड कर देंगे तो ओटीपी आ जाएगा। ओटीपी डालने के बाद आप पिन बनाएंगे। पिन कोई भी चार डिजिट का यूज कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ वन टू थ्री फोर लिया है, इसको आप लिखेंगे, दोबारा इसको कंफर्म करके ओके करेंगे तो आपका ऐसा स्क्रीन खुल के आ जाएगा कि आपका atm pin बन चुका है। एटीएम कार्ड का जो एटीएम नंबर होता है ये होता है, ऊपर देखिए रेड कलर से मैंने घेरा हुआ है, ये होता है, इसी को लिखना होता है डीसी पिन स्पेस डालने के बाद। और सबसे बड़ी बात ये होती है कि आप अपने एटीएम का कोई भी चीज़ किसी को शेयर ना करिए, ना एटीएम कार्ड, ना सीवीवी नंबर जो आपका थ्री डिजिट का होता है, जो वन टू थ्री सीवीवी लिखा हुआ है, आप इसको किसी को शेयर ना करें, एटीएम नंबर ना शेयर करें, क्योंकि इन दोनों के माध्यम से कोई आपके खाते से पैसा निकाल सकता है।